Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। हम करंटली डिस्कस कर रहे हैं chapter number 4 of your paper B. Chapter 4 of paper B, paper A हमारा कंप्लीट हो गया है। अगर अभी तक किसी ने वो वीडियोस नहीं देखे तो मेरी चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी nitin sangwan essential sociology paper A के नाम से, वहाँ से आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो पेपर बी हम कवर कर रहे हैं nitin sangwan सर की लेटेस्ट एडिशन से, ठीक है। अगर आपको उसका पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ पे मैं चैप्टर वाइज पीडीएफ अपलोड करती हूँ। तो जैसे हमारा चैप्टर 1, 2 एंड 3 कंप्लीट हो गया है, इन तीनों चैप्टर्स के पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएंगे। nitin sangwan सर की sociology कंप्लीट करने के बाद इग्नू मटेरियल जो भी आपका रिलेटेड है टू योर upsc sociology, उस पर भी वीडियोस मैं बनाऊंगी। And then vision ias related test series and PYQs और विजन ias रिलेटेड जो भी आंसर बुकलेट्स होती हैं टॉपर्स के, ठीक है, उन पे भी एक वीडियो आएगा। एंड पीवाईक्यूज भी हम डिस्कस करेंगे। एंड देन एक रिवीजन सीरीज भी जो आपके प्रीलिम्स के बाद आपको, अ, ये सब्जेक्ट रिवाइज करने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो कुछ टॉपिक्स हैं हम ये फिर से पुराने एडिशन से कवर कर रहे हैं एंड ये सिर्फ इसी चैप्टर में है, क्योंकि जो मेरी बुक मैंने अमेजोन से ऑर्डर करी थी ऑनलाइन, हमारी, अ, ये जो लेटेस्ट एडिशन की बुक है nitin sangwan सर की, उसमें कुछ पेजेस मिसिंग हैं, ठीक है। तो वो जो मिसिंग पेजेस हैं उसके टॉपिक्स हम पुराने एडिशन से कवर करेंगे and then we'll resume the chapter from the, uh, latest edition जब ये टॉपिक्स हमारे कंप्लीट हो जाएंगे जो उस बुक में मिसिंग है। ये बस इसी चैप्टर की प्रॉब्लम है, आगे फिफ्थ चैप्टर हम फिर से कंटिन्यू करेंगे हमारे लेटेस्ट एडिशन से। तो पर्सपेक्टिव ऑफ गांधी, तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि गांधी जो थे वो caste system के अगेंस्ट थे, लेकिन वो जो थियोरेटिकल फ्रेमवर्क था एक caste system का, जो वर्ण फ्रेमवर्क था, वो उसके अगेंस्ट नहीं थे, अनलाइक योर बी आर अंबेडकर जो स्टार्टिंग से ही एनहिलेशन ऑफ caste की बात करते थे। लेकिन जो गांधी था, उनका गांधी थे, उनका पर्सपेक्टिव था कि caste system एज इन जो आपको चतुर्वर्ण सिस्टम रिलीजन से मिला है वो बुरा नहीं है, लेकिन जो caste डिसेबिलिटीज बाद में लोअर caste लोगों पे इम्पोज की जाती हैं एंड जहाँ वो अनटचेबिलिटी वाला कॉन्सेप्ट आता है वो चीज़ ठीक नहीं है, तो वो उस चीज़ के अगेंस्ट थे। और उन्होंने इनको हरिजन्स कहा था, children of God, low caste को, उनके साथ रहते थे, उनके साथ काफ़ी टाइम तक रहे, खाते पीते थे, और सिविक डिसेबिलिटी जो भी उन पे इम्पोज की गई थी उसके अगेंस्ट उन्होंने अपनी आवाज़ भी उठाई थी। एंड जो सेपरेट इलेक्टोरेट दलित दलित्स को देने की बात हुई थी, सेपरेट इलेक्टोरेट जो आपके, अ, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म से आया था कि सेपरेट इलेक्टोरेट वहाँ से इंट्रोड्यूस हुआ था, बाद में उसको ग्रेजुअली बाकी इन लोगों के लिए भी एक्सटेंड किया गया था, बाकी क्लासेस के लिए भी। इसका क्या मतलब हुआ, सिर्फ एक दलित ही दलित के लिए वोट कर सकता है, उसके अगेंस्ट भी महात्मा गांधी थे, उन्होंने आवाज़ उठाई थी। उनका मानना था कि इन चीज़ों से society में एक शिज़म क्रिएट हो जाएगा, एक डिवीजन क्रिएट हो जाएगा और ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके कॉन्ट्ररी जो बी आर अंबेडकर थे वो काफ़ी ओपन थे इस चीज़ को लेके। वो ये चीज़ मानते थे कि हाँ यहाँ पे caste बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन होती है एंड हमें क्या चाहिए, हमें राइट्स चाहिए, हमें बस ये बातें नहीं चाहिए कि हाँ नहीं सब इक्वल हैं एंड ऑल that, कि इक्वल हम नहीं है, सब्जुगेशन हुई है, एक्सप्लॉयटेशन हुई है, अब हमें क्या कर दो, हमें कोई राइट्स दे दो जिससे हम अपनी लाइफ जो है वो बेटर कर सकें। ठीक है, तो देखते हैं बुक में क्या लिखा है। सम क्रिटिक्स आर्ग्यू दैट जो गांधी थे वो he was a political revolutionary but not a social revolutionary. On the issue of caste also he never supported the view that caste as an institution should be overhauled और should be scrapped altogether. ठीक है, ये इन्होंने कभी नहीं कहा। उन्होंने सपोर्ट किया वर्ण व्यवस्था को, जो आपका चतुर्वर्णा सिस्टम है जिसमें society डिवाइड हो गई है चार वर्णस में, एंड आश्रम व्यवस्था। देखो आश्रम व्यवस्था क्या होता है, एक हिंदू, आप इसको ट्रेडिशनल हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन भी बोल सकते हो कि जो हिंदू की लाइफ है वो चार आश्रम्स या स्टेजेस ऑफ लाइफ के अराउंड बिल्ड होती है। वो चार आश्रम्स आपके क्या होते हैं, पहला होता है आपका ब्रह्मचर्य, फिर होता है आपका गृहस्थ, देन वानप्रस्थ, गृहस्थ, वानप्रस्थ, and last one is your sannyasa. ठीक है, तो ये आपका होता है ब्रह्मचर्य जिसमें आप एजुकेशन वगैरह हासिल करते हो zero to twenty five years वाला। फिर गृहस्थ होता है, इस आश्रम में आप आते हो थ्रू मैरिज, जब आपकी शादी वगैरह हो जाती है तो ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी मान लो या फोर्टी फाइव या फिफ्टी मान लो ये एज। एंड देन वानप्रस्थ होता है कि अब आप थोड़ा मोक्ष की तरफ जा रहे हो, आपको अल्टीमेट लिबरेशन चाहिए तो उसके लिए आप प्रिपरेशन करते हो, आप जंगलों में जाके रहना शुरू कर देते हो। फिफ्टी टू सिक्सटी फाइव वाला ये स्टेज है। एंड देन सिक्सटी फाइव सिक्स सेवेंटी ऑनवर्ड्स आप संन्यास की तरफ चले जाते हो कि जब आप वानप्रस्थ में क्या करोगे, सारे मटेरियल डिजायर्स अपने खत्म करोगे और जंगलों में बिल्कुल सिंपल आप रहना शुरू करोगे, वहां पे मेडिटेट करोगे। संन्यास जब आपको मोक्ष मिलता है, ठीक है, उस स्टेज में आपको मोक्ष मिलता है। एंड मोक्ष क्या होता है, liberation from the cycle of birth and death, क्योंकि हिंदूज का बिलीफ है कि हमें री इनकारनेशन होती है, दैट मीन्स पुनर्जन्म होता है, दोबारा इस दुनिया में आते हो। तो जब तक आप ग्रह, गृहस्था वाले आश्रम में और मटीरियल डिजायर्स में हो, ब्रह्म, ब्रह्मचर्य से गृहस्था में आते हो, मटीरियल डिजायर्स अभी भी जिंदा है। जब तक आप वानप्रस्थ में आके अपने मटीरियल डिजायर्स को खत्म नहीं करते, आप इस cycle of birth and death में ही हमेशा फंसे रहोगे। अगर आपको इससे लिबरेट करना है खुद को एंड मोक्ष हासिल करना है तो फाइनली आपको संन्यासा स्टेज में आना होगा। ठीक है, ये था इनका आश्रम व्यवस्था। तो ये organising principles of Indian society थे अकॉर्डिंग टू गांधी। उन्होंने कंडेम किया था current form of caste system को और सपोर्ट किया था वर्ण व्यवस्था एंड आश्रम व्यवस्था को। ठीक है, In his opinion जो अनटचेबिलिटी है has made Indians untouchables in the whole world. ठीक है, अकॉर्डिंग वर्ण व्यवस्था यूनाइटेड सोसाइटी जो अनटचेबिलिटी है वो एक्सप्लॉइटेटिव। ऐसा नहीं है उन्होंने अनटचेबिलिटी को सपोर्ट किया हो, अनटचेबिलिटी को उन्होंने कॉल आउट किया, बोला ये एक्सप्लॉइटेटिव है, लेकिन साथ में ही जो रिलीजियस सैंक्शन मिला था वर्ण व्यवस्था को, उसको उन्होंने बुरा नहीं कहा था। So this way he differentiated the theoretical framework from the empirical reality of the caste system. ठीक, कैसे डिफरेंशिएट किया? एम्पिरिकल रियलिटी क्या बताती है? अनटचेबिलिटी जो ऑन ग्राउंड हो रहा है, लेकिन थियोरेटिकल फ्रेमवर्क क्या बताता है आपको? आपका वर्ण व्यवस्था की सोसाइटी चार कास्ट्स में, चार वर्णाज में डिवाइडेड है। तो गांधी जो कॉन्टिन्यूस है अनटचेबिलिटी की means slow destruction taking over Hinduism की आहिस्ता आहिस्ता इसको डिस्ट्रॉय करेगी। He was also of the opinion that without integrating the vast sections of the depressed classes in the Hindu society and without removing untouchability, it would be difficult to achieve Swaraj. कि स्वराज जो है आपका सेल्फ रूल, आप तब तक वो अचीव नहीं कर सकते जब तक आप अनटचेबिलिटी को खत्म ना कर दो। और उनने आर्टिकल्स लिखे like caste must go and untouchability as a crime, इस चीज को आगे इम्पोज करने के लिए। He focused on the reformative approach कि इसको रिफॉर्म करो, caste system को आप रिफॉर्म करो, ठीक है, and an approach to reform Hinduism from within by getting rid of untouchability. क्योंकि ऐसे वो इस चीज़ के अगेंस्ट नहीं थे जो हिंदुइज्म के ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल्स थे, जैसे आश्रम, आश्रम एंड वर्ण व्यवस्था, इसके अगेंस्ट वो नहीं थे। इसीलिए वो कह रहे थे जो ये evils that have crept in into the, uh, Hindu society, uh, into the Hinduism, उसको क्या करो, उसको रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। ही डीम्ड अनटचेबल्स कहा था वो इक्वल चिल्ड्रन ऑफ गॉड है एंड कॉल देम हरिजन्स। तो उन्हें काफ़ी india का टूर किया था, ये सारी डिटेल में आप हिस्ट्री में पढ़ोगे। वो हरिजन्स के साथ ऑलमोस्ट दो साल तक रहे भी थे, ठीक है। तो उनका उठना बैठना खाना, जो उन पे सिविक डिसेबिलिटीज इम्पोज की जाती थी, आप उनके साथ खा नहीं सकते हैं, वो जिस वेल से आप पानी पियेंगे उस वेल से वो पानी नहीं पी सकते हैं, तो उस सब चीज़ों को उन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की थी। He aimed at reforming the Hindu society from within to get rid of the evils of the caste system. ठीक है, He led by example and he lived and worked with the untouchables for years and did all those works which were considered polluting to dispel various notions attached with untouchability. तो आप देख सकते हो उनका पॉइंट ऑफ व्यू, उन्होंने हिंदूज को वर्ण सिस्टम जो है उसको उन्होंने कॉल आउट नहीं किया, जो एम्पेरिकल रियलिटी बन गई है caste system की अनटचेबिलिटी के रूप में, उसके अगेंस्ट थे, ठीक है। और सिर्फ उसके अगेंस्ट बातों में नहीं थे, उन्होंने प्रैक्टिकली ये करके दिखाया। दो साल इज अ बिग टाइम जो उन्होंने उनके साथ स्पेंड किया, ठीक है। और कोशिश ये करी कि, अ, जो नोशन क्रिएट किया गया है कि अनटचेबल जो है वो पॉल्यूटेड है, उसको वो उस नोशन को वो खत्म कर सके। ये था, अ, गांधी का पर्सपेक्टिव। लेकिन जो ये है बी आर अंबेडकर साहब है, इनका पर्सपेक्टिव कंप्लीटली अलग था। उनका एक रेडिकल व्यू था caste का, and he called annihilation of caste system. वो कहते थे caste system को आप खत्म करो।
caste system की आप एनहिलेशन करो, ठीक है। तो उन्होंने ओरिजिन भी दिया था caste system का, कहाँ से हुआ था दलित्स का। तो ब्रोकन मैन थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया था। He provided an alternative view about the origin of caste and untouchability in his broken man theory. उन्होंने कहा था एंशिएंट टाइम्स में वॉर वगैरह काफ़ी ज़्यादा होती थी और इन डिफीट्स की वजह से और वॉर्स की वजह से एक ग्रुप ऑफ ट्राइब था जो उन मेन, अ, जो society है या मेन ग्रुप है उससे फ्रेगमेंट, उससे अलग हो गया था and hence became wandering broken man. तो जो लोग बार बार हारते थे उस वॉर्स में या जो काफ़ी एक्सप्लॉइट हो रहे थे उस वॉर्स में, वो वाला जो ग्रुप था, वो ट्राइब थी, वो अलग हो गई थी मेन ग्रुप से एंड वो बस ऐसे ही वॉन्डर करते रहते थे, मीन्स वो ऐसे ही घूमते रहते थे, वो किसी एक ग्रुप का पार्ट नहीं थे। ओवर द टाइम वो जो civilized settled village based tribes हैं वो उनसे अलग हो गए, मेन ग्रुप से कंप्लीटली अलग एंड डिस्टिंक्ट हो गए। एंड वो जो ग्रुप था, वो जो ट्राइब था, वो फॉलो करते थे बुद्धिज्म को। तो इवन जब ब्राह्मणिज्म का रिसर्जेंस हुआ, दोबारा ब्राह्मणिज्म की डोमिनेंस बढ़ गई, ठीक है, वो उन्होंने क्या किया, ये जो ट्राइब था, ब्रोकन ट्राइब था, they refuse to accept the dominance of Brahmanism, उन्होंने नहीं माना। और उस चीज़ को रिटेलिएट करने के लिए, क्योंकि ब्राह्मण्स को गुस्सा आ गया, हमारी बात कैसे नहीं मान रहे, तो ब्राह्मण्स ने उनको क्या किया, इन ब्रोकन मैन को बोलने लगे कि अनटचेबल्स हैं। तो जो भी प्रैक्टिस ये ब्रोकन मैन करते थे, जैसे अगर ये बीफ कंज्यूम करते होंगे, ठीक है, तो उस हर प्रैक्टिस को ब्राह्मण्स ने कहा कि ये अनटचेबल है एंड ये क्या है, ये एक पॉल्यूटिंग प्रैक्टिस है और ये हाई caste को ये प्रैक्टिस परफॉर्म नहीं करनी है, ठीक है। ग्रेजुअली जो प्रैक्टिसेस थी like beef eating which the broken man followed were also dubbed as untouchable. As the broken men became different from the settled men, they were prevented from mixing the, uh, with the village men and were allowed to settle only in the outskirts. So Dalits of today are the broken men of the past. समझ गई? तो इनको क्या किया जाता था, इनको सेटल्ड विलेज में फिर एंट्री नहीं मिलती थी क्योंकि इन्हें ब्राह्मण्स की, अ, जो डोमिनेंस थी उसको रिफ्यूज किया था, ये बुद्धिस्ट थे, ये बुद्धिज्म फॉलो करते थे, तो उनको अलग ही रखा जाता था। एंड, अ, ग्रेजुअली ओवर टाइम क्या हो गया, ये लोग आउटस्कर्ट्स पे ही रहते थे क्योंकि इनको मेन सेटलमेंट तो देते नहीं थे विलेजर्स, तो ग्रेजुअली ओवर टाइम इनको लेबल किया गया एज अनटचेबल्स। और जो दलित्स हैं आज के, ये बेसिकली वही ब्रोकन मैन है जो उस ट्राइब से अलग हुए थे, ठीक। तो जो, अ, बी आर अंबेडकर है, he viewed caste system as so degraded and dehumanized that he deemed it beyond repair. कि जैसे गा-, गांधी क्या बोलते थे कि रिफॉर्मेटिव अप्रोच लाओ, कि रिफॉर्म करो caste system में जो भी गलत है, लेकिन ये कहते थे कि ये बियॉन्ड रिपेयर है, ये कभी भी ठीक नहीं हो सकता, ये काफ़ी ज़्यादा डीह्यूमनाइजिंग है। उन्होंने कंसिडर किया कि Gandhian view as utopian, utopian is जो too ideal to be true, मतलब कोई इतना आइडियल आप चीज़ को प्रेजेंट करो कि वो सच्चाई रियलिटी हो ही नहीं सकती। तो उन्होंने कहा गांधीयन व्यू जो है वो यूटोपियन है, caste जो है should voluntarily come forward to bridge their differences.
ये किसने कहा था? गांधीयन व्यू था। He believed that Gandhian idea of vernalization, vernalization of caste system will only make it stronger. So he considered legislative, legislative measures. उन्होंने बात की legislative measures की। तो आज जो हम ये दलित एसोसिएशंस देखते हैं जो बनी हुई हैं, जहाँ पे दलित पॉलिटिकल पार्टीज बनी हुई हैं, तो कहीं ना कहीं इसका जो श्रेय है वो, अ, बी आर अंबेडकर जिन्होंने उनके, उनके लिए पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस चाहिए थी लो caste के लिए कि उनके अंदर क्या आए पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस और उनको राइट्स मिले। तो ये भी उनकी दूर की नज़र थी कि उनको लगा था कि indian society में ये चीज़ ठीक नहीं होने वाली, तो रादर हम क्या करें, एक यूटोपियन वर्ल्ड में रहें और उसको ठीक करने की, रिफॉर्म करने की कोशिश करें। इस चीज़ को छोड़ के हमें क्या करना चाहिए, हमें उनके लिए कुछ राइट्स डिमांड करने चाहिए। According to liberal society where merit and equality are guiding principle, there should be no place for hereditary status. ठीक है। Ambedkar analyzed the impact of division of society into varnas on the Hindu social order. उन्होंने आर्ग्यू किया that basis of this division, Hindu social order has failed to uphold liberty, equality, fraternity, the three eternals of a free social order. ठीक है कि जो डिवीजन है उसकी वजह से हम लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी सही से ऑब्जर्व नहीं कर पाते indian society में। According to French social thinker Christophe, Christophe Jaffrelot, in his Ambedkar and Untouchability, Ambedkar employed four strategies to fight caste system. अब अंबेडकर साहब ने चार स्ट्रैटेजीज यूज करी थी caste system को फाइट करने के लिए। पहला था to build a respectable identity for Dalits by reinterpreting the history. वो उन्होंने कैसे किया था? Through broken man theory. तो अगर आप एग्जाम में ही लिखो, आपको ब्रोकन मैन थियरी नहीं लिखनी है पूरी, लेकिन एक रेस्पेक्टेबल आइडेंटिटी फॉर दलित्स की बेसिकली कुछ भी नहीं है, वो एक ट्राइब से अलग हुए थे, तो आप ब्रैकेट में एग्जाम्पल लिख सकते हो। सेकंड, एक legitimate electoral space, that means उनको पॉलिटिकली ये करने के लिए उनके लिए एक इलेक्टोरल स्पेस लेके आओ, उनको कुछ राइट्स दे दो, उनको वोटिंग राइट्स में थोड़ा एक्स्ट्रा कंसेशंस दे दो, जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। Third was to lift the condition of Dalits by working with those at the top, be the they colonial forces और the people in the Indian National Congress. वो चाहते थे जो दलित्स हैं वो टॉप के जो लोग आते हैं हायरार्की में उनके साथ काम करें, चाहे वो कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेटर्स हों या आपके आईएनसी के मेंबर्स हों। His final strategy was to convert en masse outside Hinduism. कि उनको लगता था हिंदुइज्म की इस चीज़ को आप ठीक नहीं कर सकते, तो वो चाहते थे कि लोग हैं वो कन्वर्ट करें दूसरे रिलीजन, वो जिसको फॉलो करते थे बुद्धिज्म को, और उनके साथ साथ काफी लैक्स में लोगों ने कन्वर्ट भी किया था। Ambedkar also recommended abolition of religion and advocated for the state appointed priests in temples. Temples में भी जो अगर प्रीस्ट अपॉइंट होंगे वो भी मेरिट के बेसिस पे होने चाहिए, ठीक है, और caste के बेसिस पे नहीं। अंबेडकर ने कहा intercaste marriages would be structural antidote to the religiously administered social position that was causing hideous degradation and alienation of society in modern India. तो इंटरकास्ट मैरिज जो है वो क्या रहेगी, अच्छी रहेगी आपकी society के लिए।
He was the face of Dalit in pre-independence India and rise of Dalit consciousness in India is attributed to him. तो फेस ऑफ आप बोल सकते हो प्री इंडिपेंडेंस एरिया एरा में, एंड जो राइज ऑफ दलित कॉन्शियसनेस हुई, जब दलित अपनी आइडेंटिटी के साथ खुद को एसोसिएट करने लगे, caste आइडेंटिटी, तो इसका काफ़ी ज़्यादा ये जो है एक क्रेडिट उनको भी जाता है, क्योंकि he did not shy away from this. उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने संस्कृताइजेशन वाली बात नहीं करी, किसी को फॉलो करने वाली बात नहीं की, उन्होंने कोई यूटोपियन कॉन्सेप्ट नहीं लेके आए, उन्होंने लोगों को एक्सेप्ट करने को कहा ये दलित चीज़ है, हम इस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं। आइडेंटिटी को क्लियर करने की कोशिश की, कोई हम लोअर क्लास वगैरह कहाँ से आए थे, उस चीज़ को उन्हें थियोरी को चेंज किया एंड then अपने लिए कुछ बेनिफिट्स डिमांड किए गवर्नमेंट से। Ambedkar was born a Hindu, he often swore that he won't die one, और ऐसा ही हुआ, ही कन्वर्टेड टू बुद्धिज्म और उनके साथ 200,000, that is a 2 lakh people of his followers जो है weeks before his death in 1956 and lived up to his vow, उन्होंने भी उनके साथ कन्वर्ट किया था। He remained in the steadfast opposition of caste and untouchability during the Constitution Assembly debates, and as a result many provisions envisioning a caste and discrimination free India were incorporated in the Constitution of India. तो जहां आप रिजर्वेशन की बात देख लो या जहां पे आप इक्वालिटी की बात, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेयरपर्सन थे, तो काफ़ी ज़्यादा जो उनके लिए उनके हक में बातें थी वो उन्होंने करी थी और हर जगह हर प्लेटफॉर्म पे इस चीज़ को मेंशन किया था और स्टार्टिंग से लेकर एंड तक उन्होंने इस चीज़ को ही एडवोकेट किया था। उनकी आइडियोलॉजी इस चीज़ को लेके किसी कोई भी चेंज नहीं कर पाया। आगे देखते हैं हम डिफरेंस caste system को लेके जो गांधी ने और अंबेडकर ने कहा था, यही सारी चीज़ें जो हमने डिस्कस की यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट की गई है, आपके लिए इजी हो जाएगा रिविजन अगर आप ऐसे करोगे। Gandhi challenge the caste system from above और Ambedkar challenge it from below. According to him जो वर्ण व्यवस्था था वो इंटीग्रल था to the Hindu social organisation, though it needed reforms. तो उनकी अप्रोच को हम क्या बोलते हैं, रिफॉर्मेटिव अप्रोच थी इनकी। लेकिन ही डीम्ड, जो अंबेडकर हैं, he deemed the product of Brahmanical distortion and gave the theory of broken men explain करने के लिए सब्जुगेशन ऑफ अनटचेबल्स। ठीक है, Gandhi view evolved over the years, but he still remained deeply spiritual and sought social change within the Hinduism. तो इसके अगेंस्ट वो नहीं थे, लेकिन बी आर अंबेडकर जो उनके रेडिकल व्यूज थे caste को लेके, ही आर्ग्यूड जो बिलीफ ऑफ द पीपल है उनको आप चेंज नहीं कर सकते, ऑल्टर नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने फेवर किया using state as an instrument establish करने के लिए फॉरवर्ड थिंकिंग सोशल पॉलिसीज, जिसमें आपके इलेक्टोरल बेनिफिट्स आ गए, आपके सेपरेट इलेक्टोरेट्स या रिजर्वेशन फॉर दलित्स, ठीक है, ऐसी सारे जो बातें हैं वो उन्होंने करी थी। Gandhi saw solution to untouchability in terms of gradual change of the heart of the Hindus, लेकिन अंबेडकर ने कहा ये यूटोपियन आइडिया है, उन्होंने कहा एक पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोल्यूशन चाहिए in terms of change of the structure itself. Gandhi gave untouchable new names Harijan. Ambedkar ने रिजेक्ट किया Gandhi's notion of Harijan as soothing palliative.
To disguise the hard reality of a of caste. तो वो कहीं ना कहीं ये चीज़ को एक्सेप्ट करते थे कि सब्जुगेशन और एक्सप्लॉयटेशन हुई है, तो आप बस उनको हरिजन बोल के उनके जख्मों पे वो मरहम नहीं लगा सकते, उनको कुछ बेनिफिट्स चाहिए। According to Gandhi, every work was sacred and the type of work performed by one caste doesn't make it superior or inferior to other caste. ठीक है, लेकिन अंबेडकर का मानना था कि जो वर्क असाइन होता है अनटचेबल्स को, it was not held in similar respect as of the other caste work and it was the most dehumanizing. जैसे मोस्टली आज भी किसमें इन्वॉल्व है, मैनुअल स्केवेंजिंग में, तो वो हार्डली, तो वो मोस्टली डीह्यूमनाइजिंग एस्पेक्ट ही है उसी इकोनॉमी में, वो उसी काइंड ऑफ जॉब्स में इन्वॉल्व होते हैं जिनको बाकी CASTE क्या करते हैं, लुक डाउन करते हैं। तो इनको रिफॉर्मेशन चाहिए थी और इनको एनहिलेशन चाहिए था। तो आज अनटचेबल्स के लिए, सो कॉल्ड दलित्स के लिए काफ़ी कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल अप्रोचेस जो हैं वो करंटली प्रेजेंट है गवर्नमेंट में, जैसे रिजर्वेशन हो गया, ठीक है, या फंडामेंटल राइट आर्टिकल 17 जो प्रोहिबिट करता है अनटचेबिलिटी को, या लेजिस्लेशन जिसमें आता है protection of civil right act 1955, reformist approaches and which include the rise of new sect and revival of old glory, नए सेक्ट सामने आ जाते हैं या रिवाइवल ऑफ ओल्ड ग्लोरी जहाँ पे caste system वैसे प्रैक्टिस नहीं हुआ होता था, and who viewed Vedic Hinduism as free from untouchability, क्योंकि मैंने आपको कहा जो अनटचेबिलिटी का फॉर्म हम आज देखते हैं वो लेटर वैदिक एज में स्टार्ट हुआ था, अर्ली वैदिक में वो नहीं था। People led approach which includes work by civil society, NGOs, ये भी इस चीज़ को लेके काम कर रहे हैं इस चीज़ पे। There are many other specific perspectives on the issue of untouchability. For example, Dalits of South India call themselves Adi Dravidians, ये भी हमने पढ़ लिया है स्टार्टिंग CHAPTER में ही। They claim themselves to be the original inhabitants of the Dravid land and victims of Brahmanic oppression. ठीक है, तो ये सारी चेंजेस हमें देखने को मिलती हैं। अब आगे देखते हैं state and non state steps towards the abolition of caste and tribal discrimination, क्या स्टेप्स रहे हैं। indian स्टेट जो है has been running many special programs scheduled tribes के लिए एंड शेड्यूल्ड CASTE के लिए, इवन इंडिपेंडेंस से पहले भी। The schedules listing the schedules listing the caste and tribes that were drawn up in 1935 by the British Indian government were a recognition of the massive district discrimination practice against them. ठीक है, तब ये जो, अ, ये बना था, एक आप बोल सकते हो लिस्टिंग की थी और उसमें कईयों को शेड्यूल ट्राइब्स और शेड्यूल CASTE में डाला गया था। तो जो मेन इसमें इन्वॉल्व थे वो हर्बर्ट थे, ठीक है, उनके थ्रू ये किया गया था। ये इंडिपेंडेंस से पहले की बात है, तो उनकी लिस्ट तैयार किए गए थे। इंडिपेंडेंस के बाद जो पॉलिसी ऑफ रिजर्वेशन है, it was used as a tool of positive discrimination, को पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन दी थी, जैसे हर कोई इक्वल रहेगा, किसी को कोई बेनिफिट एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा, राइट टू इक्वालिटी की बात की थी। लेकिन उसके साथ उस उन आर्टिकल जैसे आर्टिकल 14 15 में एक्सेप्शंस भी हैं कि गवर्नमेंट चाहे तो इन तबकों के लिए वो ये रूल ले, कोई भी रिजर्वेशन पॉलिसी जो है वो लेके आ सकती है। फाइन, और आई भी है और आती भी है, हमें पता है S Ts, S Cs, O B Cs, अब तो ई डब्ल्यू एस भी है, इनके लिए अलग काइंड्स ऑफ रिजर्वेशन जो है वो अवेलेबल है। इसको हम पॉजिटिव काइंड ऑफ डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं कि ऑल द डिस्क्रिमिनेशन है लेकिन इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है society पे।
which was extended later to OBCs also. In addition to reservation, there have been number of laws passed to the end passed to end, prohibit and punish caste-based discrimination, especially untouchability. ठीक है, the Travancore Cochin removal of disability act 1825 आज के केरला स्टेट में ये पहला अनटचेबिलिटी लेजिस्लेशन रहा है india का। One of the earliest pan India laws was caste disability removal act 1850 में। The protection of civil right 1955 में, जिसने क्रिमिनलाइज किया है practice of untouchability in every form. ठीक है, तो ये सारे कुछ एक्ट्स वगैरह आप याद करके रख सकते हो। The prevention of atrocities act 1989, ये अगर आप अपने आंसर्स में लिखोगे तो आंसर्स को एक अच्छा लुक मिलेगा। Revise and strengthen the legal provisions punishing act of violence और ह्यूमिलेशन मेड अगेंस्ट दलित या आदिवासीज। ठीक है, वो किसमें आया था? Prevention of atrocities act 1989। However the fact कि जो लेजिस्लेशंस हैं, इतनी सारी लेजिस्लेशंस हैं, लेकिन फिर भी ग्राउंड जो एम्पेरिकल रियलिटी है वो अलग है। वो हमें देखने को मिलता है आए दिन की जो लोअर CASTE है उनके साथ कितना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन अभी भी फेस वो करते हैं। तो इसीलिए बोला जाता है सिर्फ लॉ इसको ख़त्म नहीं कर सकती, ये एक सोशल प्रैक्टिस है। ठीक है, इसको सोशल प्रैक्टिस को ख़त्म करने के लिए सिविल society, that means लोगों को खुद में आपस में चेंज लानी पड़ेगी, society को खुद चेंज होना पड़ेगा। ठीक है, सिर्फ लेजिस्लेशन इस पे कुछ नहीं कर सकती है। Governments are also trying some innovative ways, जैसे मॉनेटरी पैसे मिलते हैं इंटरकास्ट मैरिजेस के लिए। ठीक है, हरियाणा और मध्य प्रदेश में governments are providing cash benefit to newly married couple, जिसमें से एक कौन होगा जो दलित होगा। तो गवर्नमेंट भी ऐसे इनोवेटिव चेंजेस जो है टाइम टू टाइम लेके आने की कोशिश करते हैं, तो लोगों को भी अपने अंदर चेंज लानी चाहिए। State action alone cannot ensure a social change. Human beings are always capable of organizing and acting on their own, often against very heavy odds to struggle for justice and dignity. Dalits too have been increasingly active on political, educational and cultural fronts पे भी active रहे हैं। Pre-independence struggle से and movements launched by people like Jyotiba Phule, Jyotidas Periyar, Ambedkar and others to contemporary political organization जैसे बहुजन समाज पार्टी इन यूपी या Dalit Sangharsh Samiti of Karnataka. Dalit political assertion has come a long way. सब चीज़ों से क्या हुआ है, दलित जो है वो खुद को पॉलिटिकली असर्टिव बनाने की कोशिश करते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज जो है ये फॉर्म होती हैं, ठीक है, और काफ़ी स्ट्रगल्स, प्री इंडिपेंडेंस स्ट्रगल और मूवमेंट्स जो इन लोगों ने लॉन्च किए हैं, ठीक है, तो सारे नाम के साथ जुड़े हुए हैं। प्लस उनने अब पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस भी बनाई हैं। क्या हुआ है, इनकी आइडेंटिटी और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है एंड पॉलिटिकली काफ़ी असर्टिव हुए हैं, उसकी वजह से इनको बेनिफिट्स भी काफ़ी ज़्यादा मिले हैं। Media has also played a leading role, played a leading role in recent times by giving adequate coverage to incidents of violence and discrimination against Dalit, Dalits and tribals. आज अगर कहीं भी कोई एट्रोसिटी एक्सप्लॉयटेशन होती है तो वो जल्दी सोशल मीडिया के थ्रू सबको पता चल जाता है, तो इस वजह से भी इनको काफ़ी हेल्प हुई है क्योंकि ये चीज़ हम स्टॉप अप कर सकते हैं। तो यह हम लेक्चर यहाँ पे स्टॉप करते हैं। नए वीडियो में मैं नया ये लेके आऊँगी ना, हम वाइंड अप करने की कोशिश करेंगे नए वीडियो में इस चैप्टर को। तो the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.